मंदिर में पुजारी ब्राह्मण ही क्यों होते हैं? क्या क्षत्रिय वैश्य शूद्र नहीं हो सकते?
भगवान की पूजा घर में सब कर सकते हैं, भगवान से प्रेम सब कर सकते हैं, पर भगवान की जो विधि विधान से पूजा वेद मंत्रों के द्वारा ठाकुर जी की हो, वो अधिकार केवल ब्राह्मणों को दिया गया है, क्योंकि वो पवित्रता से विधि विधान से उस चीज को फॉलो कर लेते हैं। यदि आप पूजा करना चाहें तो आप घर पे कर लीजिए, कोई मनाही। भगवान की पूजा, भगवान की भक्ति, भगवान से प्रेम सब कर सकते हैं, पर मंदिरों में जो नियम बनाया गया है वो विशेष जो विधि विधान जाने, जो वेद के उस रहस्य को जाने, उन्हें बताया गया कि आप इस चीज के विशेषज्ञ हैं तो आप ही करिए। ठीक है।
धन्यवाद गुरुजी।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, देखा आपने किस तरीके से लोगों को ये लोग मूर्ख बना रहे हैं और कैसे उनको बताया जा रहा है कि ये हक सिर्फ एक जात के लोगों को ही है और किसी को यह हक हासिल नहीं होगा। जबकि अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान में फरमाया, या अय्युहन्नास इन्ना खलक़नाकुम मिन ज़करि व उन्सा वजअलनाकुम शुऊबन व क़बाइल लितआरफू इन्न अकरमकुम इंदल्लाहि अत्काकुम। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान में फरमाया कि ज़ात, बिरादरी, कबीले हमने सिर्फ जान पहचान के लिए बनाई है, इसके अलावा इसका कोई मकसद नहीं है। अल्लाह के या तो वो एहतराम के काबिल है, उसका मकाम और मर्तबा है जिसमें जितना ज़्यादा तकवा होगा और अल्लाह का डर और खौफ होगा। हमारे यहाँ पर तो ये है कि मस्जिद में अगर कोई गरीब शख्स पहली सफ़ में आकर बैठ गया और उसके बाद कोई करोड़पति अरबपति भी आ गया तो अब वो उस शख्स को नहीं उठा सकता जो पहली सफ़ में आकर बैठ गया। हमारे यहाँ पर तो ये एक हाफिज़ कुरान जो गरीब है लेकिन उसको कुरान अच्छा पढ़ते आता है तो मस्जिद के अंदर वो आएगा तो वो इमाम अगर बनेगा, वो नमाज अगर पढ़ाएगा तो अरबपति भी उसके पीछे खड़े होगा। हमारे यहाँ पर तो मज़हब इस्लाम में कोई जात, धर्म और बिरादरी के लिए मकाम और मर्तबा नहीं है। यहाँ तो सिर्फ वो है जो अल्लाह तबारक व तआला के लिए डर और खौफ अपने दिल में पैदा करे। तो दोस्तों, मज़हब इस्लाम इतना बेहतरीन ज़बरदस्त मज़हब है, हमें चाहिए कि हम मज़हब इस्लाम की तालीमात को आम करने की कोशिश करें और बताएं कि यहाँ पर सबका मकाम एक ही है, एक ही सफ़, एक ही सफ़ में खड़े हो गए महमूद अयाज़, ना कोई बंदा रहा ना बंदे नवाज, कोई आका है कोई उसका गुलाम है, और वो एक ही सफ़ में खड़े होंगे आजू बाजू, कोई किसी को रोक टोक नहीं सकता। कोई अरबपति है कोई गरीब है, वो साथ में खड़े हो जाएंगे आजू बाजू, कोई उनको बोल नहीं सकता। ये होता है हमारे यहाँ पर मज़हब इस्लाम ने सबको मकाम दिया है, सबको वो मर्तबा दिया है, कोई ऊंची जाति है और कोई नीच जाति का यहाँ पर नहीं है, कोई जिस किसी को कम और किसी को ज़्यादा मकाम और मर्तबा नहीं दिया गया है, सबका एक ही मकाम है, सबका एक ही मर्तबा है।
रेनाटस नोवा दाद, खाद, खुजली, फंगल इन्फेक्शन और उसके अलावा बड़ी बड़ी बीमारियों का भरोसेमंद इलाज रेनाटस नोवा एक लाजवाब आयुर्वेदिक नुस्खा। तफसीलात के लिए अभी कॉल करें।